विश्व की सभ्यताओं के अध्ययन के अंतर्गत इतिहास ऑनर्स और एमए प्रीवियस के विद्यार्थियों के लिए आज हम रोम की सभ्यता में साहित्यिक और अन्य जो कला के क्षेत्र में जो उपलब्धियाँ हैं, इतिहास विषय के लेखन की जो उपलब्धियाँ हैं, चित्रकला, वास्तुकला, इनका अध्ययन करेंगे। क्योंकि रोमन सभ्यता ईसा से कई सदियों पूर्व हुई थी और उन्होंने कला के हर क्षेत्र में अपेक्षा से अधिक उन्नति की थी और जो कुछ भी अवशेष, जो कुछ भी स्रोत हमें मिले हैं, उससे दुनिया गौरवान्वित महसूस करती है। तो सबसे पहले हम अध्ययन करेंगे <clears throat> रोमन इतिहास का। कौन-कौन इतिहासकार थे, क्या-क्या उन्होंने रचनाएं की और आ, उनका विषय क्या था। इस संबंध में सबसे पहले इतिहास के अंतर्गत पहले जो हिस्टोरियन थे रोमन, वो थे पॉलीबियस, जो 204 ईसा पूर्व से 122 ईसा पूर्व में हुए थे। यह प्रथम रोमन इतिहासकार थे पॉलीबियस, और उन्होंने प्यूनिक युद्धों का बहुत विस्तृत इतिहास लिखा था। दूसरे इतिहासकार थे लिवी। रोमन इतिहासकार लिवी आगस्टस का समकालीन था। जैसा कि हम पहले देख चुके हैं, आगस्टस एक बहुत ही बड़ा राजा जिसने साहित्यकारों, कलाकारों, इतिहासकारों को संरक्षण दिया था। लिवी ने अपने ग्रंथ रोम का इतिहास में सात सौ तिरपन ईसा पूर्व से लेकर आगस्टस के युग यानी तीस ईस्वी तक के इतिहास का वर्णन किया है। उसके ग्रंथ की गिनती विश्व की अत्यंत सफल ऐतिहासिक रचनाओं में की जाती है। लिवी। फिर है टेस टैसिटस, 117 ईसा पूर्व से सत्तावन ईसा पूर्व, ये रोम का दूसरा बड़ा इतिहासकार था। उसने एनल्स, हिस्ट्रीज तथा जर्मानिया आदि ग्रंथों का प्रणयन किया था, उनकी रचना की थी। उसने जर्मानिया नामक ग्रंथ में जर्मन जाति का प्रारंभिक इतिहास लिखा है और रोम के पतन के कारणों का का भी विश्लेषण किया है। तो लिवी के बाद टैसिटस, फिर जूलियस सीजर 102 ईसा पूर्व से चौवालीस ईसा पूर्व तक। जूलियस सीजर एक प्रसिद्ध सेनानायक, राजनीतिज्ञ, निबंधकार और कुशल इतिहास का इतिहास लेखक भी थे। उसने दो ग्रंथ लिखे, गॉल के युद्ध, गॉल के युद्ध तथा ग्रह युद्ध। सीजर ने फ्रांस के साथ लड़ी लड़ाइयों का भी वर्णन किया है, जो गाल के युद्ध नामक पुस्तक में लिखा गया है। गृह युद्ध नामक पुस्तक में सीजर ने तत्कालीन रोम के गृह युद्ध का सजीव चित्रण प्रस्तुत किया है। जूलियस सीजर की रचनाएँ यूरोपीय साहित्य में अनुपम देन मानी <clears throat> जाती है। फिर है प्लूटार्क। इतिहासकार के रूप में प्लूटार्क बहुत फेमस हैं। उसने पैरेलल लाइव्स नामक ग्रंथ का प्रणयन किया। उसने अपनी इस कृति में यूनानी और रोमन राजनीतिज्ञों तथा योद्धाओं का तुलनात्मक वर्णन किया है। इसके अतिरिक्त प्लूटार्क ने रोम के 46 छियालीस प्रसिद्ध व्यक्तियों की जीवनियाँ भी लिखी है। तो ये ऐतिहासिक दृष्टिकोण से जो इतिहासकार और उनकी कृतियाँ हमने देखी जो प्राचीन रोम के इतिहास को हमारे सामने प्रस्तुत करती है। फिर हम देखेंगे गद्य साहित्य। रोम का गद्य साहित्य अपने प्रारंभिक चरण में मुख्यतः इतिहास पर केंद्रित रहा। आगे चलकर उसने विविध विद्याओं को अंगीकार किया, जैसे कोश यानी अर्थ, विश्वकोश, भाषण कला, जीवनी, साहित्य, समीक्षा, दर्शन और विधि तथा न्याय इत्यादि। यानी पहले इतिहास का जो संयोजन होता था उसी को गद्य साहित्य माना गया, लेकिन धीरे धीरे उसमें अन्य जो प्रभाग है, अन्य जो कलाएँ हैं, वो भी इसमें धीरे धीरे जुड़ते गए। तो गद्य साहित्य के अंतर्गत हम एक नाम जो बहुत बड़ा नाम है वो ले सकते हैं, सिसरो, जो 106 ईसा पूर्व से तैंतालीस ईसा पूर्व तक हुए।
सिसरो महान वक्ता ही नहीं, वरन एक निपुण निबंधकार भी था। वह लेटिन साहित्य का निर्माता था। उसने ऑरेशंस नामक ग्रंथ लिखा, ऑरेशंस। उसके निबंधों में ओल्ड एज और फ्रेंडशिप विशेष रूप से उल्लेखनीय है। उच्च कोटि के गद्य लेखक उसकी रचनाओं से आज भी प्रेरणा लेते हैं। तो सिसरो हुआ तो ईसा पूर्व से पहले, लेकिन आज भी वो आधुनिक जो रचनाकार है उनके लिए भी प्रेरणा स्रोत है। फिर हम आते हैं कला। रोम में कला का प्रादुर्भाव प्रधानतः तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व में हुआ। उस समय रोमन कला में मौलिक तत्व लगभग शून्य ही था, यानी काल्पनिक आदर्शवादी चित्रांकन किया जाता था या कला के माध्यम से उसको उकेरा जाता था। मौलिक तत्व उसमें नहीं होते थे। उस पर दो प्रमुख प्रभाव थे, एट्रस्कन और यूनानी। इनमें प्रमुख यूनानी प्रभाव था। रोम के कारीगर उपयोगितावादी थे। <clears throat> वे निर्माण कला की प्रौद्योगिकी से परिचित थे। सड़कें, पुल, पानी की नालियाँ आदि का निर्माण करने में वे बहुत कुशल थे। लेकिन जब मंदिरों और विशाल भवनों के निर्माण का प्रश्न <clears throat> उठा तो स्थापत्य कला का आयात यूनान से किया गया। एक सौ छियालीस ईस्वी में जुपिटर और जूनो के, जुपिटर और जूनो के मंदिरों में, ये दोनों देवता है जुपिटर और जूनो के मंदिरों में यूनानी स्थापत्य कला का प्रयोग हुआ तथा उसे रोम में भरपूर सराहना मिली। फिर चित्रकला, रोम की मौलिकता चित्रकला और वास्तुकला के रूप में अभिव्यक्त हुई। रोम के लोग प्राय कब्रों पर भित्ति चित्र बनवाते थे। इसके अतिरिक्त कलाकार अपनी कला की ख्याति के लिए विशाल आकार के चित्र बनाकर उनका सार्वजनिक स्थलों पर प्रदर्शन करते थे। इन चित्रों में युद्ध अथवा विजय अभियानों के दृश्य अंकित किए जाते थे। वहाँ पुरखों के मोम के मुखौटों तथा उनकी मूर्तियों का भी प्रचलन था, जिन्हें शव यात्रा में ले जाया जाता था तथा सरकार सम्राटों और वीर नायकों की कांसे की मूर्तियाँ स्थापित करती थी। ये मूर्तियाँ अपने यथार्थवादी शिल्प के लिए प्रसिद्ध रही।
चित्रकला के बाद देखेंगे वास्तुकला। वास्तुकला के क्षेत्र में रोम की कला राजा के आश्रित थी। राजा अपने विचारों, अपनी दिग्विजय और कीर्ति को अमर करने के लिए भित्ति चित्रों, मूर्तियों, स्तंभ, वेदी तथा पत्थरों पर उकेरे गए चित्र बनवाते थे। मूर्तिकारों की विशेषता यह थी कि वे जिस व्यक्ति की मूर्ति गढ़ते उसके चेहरे पर उसके मनोभावों को हू बू हूबहू उतार देते थे। चौथी और पांचवी शताब्दियों में चित्रकला और मूर्ति शिल्प के क्षेत्र में नए सिरे से निखार आया तथा क्लासिकल और परंपरागत एवं लोक कलाओं का सम्मिश्रण शुरू हुआ। इस काल में सम्राटों की मूर्तियों का निर्माण यथार्थ से हटकर मनोवैज्ञानिक अथवा आध्यात्मिक कल्पनाओं के द्वारा किया जाने लगा। इसका प्रमुख कारण यह था कि राजा अब देवी हो गया और वास्तुकार के लिए यह अनिवार्य हो गया।